आइए नज़र डालते हैं देश और दुनिया की तमाम खास खबरों पर। रत्नेश कुमार लिखते हैं, क्यूबा पर हर तरह के प्रतिबंध हैं, उसके बावजूद ये छोटा सा देश पूरी दुनिया में डॉक्टर भेज रहा है। एक बीमारी क्या आई, अमेरिका दूसरों के मास्क, पीपीई किट छीनना चालू कर दिया, पूरे देश में अफरा तफरी मच गई है। एक कम्युनिस्ट देश है जहां पूंजीवादी एक समाजवाद को मानता है, दूसरा पूंजीवाद को। एक लाभ पर आधारित दो चार अमीरों के कल्याण वाली व्यवस्था है, दूसरी सर्व कल्याण वाली। एक के यहाँ हर कुछ मुनाफाखोरी है, दूसरे के यहाँ जन कल्याण ही एकमात्र उद्देश्य है। एक के यहाँ शिक्षा स्वास्थ्य सबके लिए मुफ्त है, दूसरे ने सबको बाजार बना रखा है। कोरोना के हवाले से देख लीजिए, कौन जनता के लिए और कौन कुछ मुट्ठी भर पूंजीपतियों के लिए। अंतर नहीं दिख रहा है तो दिमाग का ऑपरेशन कराइए, उसके भीतर तरह तरह की मीडिया के द्वारा भूसा भर दिया गया है, निकलवा लीजिए, गाय के चारे के काम आएगा। आगे जनार्दन मिश्रा लिखते हैं, आईसीएमआर कितना लाचार है, सीधा चाइना से टेस्टिंग किट भी नहीं खरीद सकता, बीच में दो दो दलाल कंपनियों को रखा हुआ है। मैट्रिक्स ने टेस्टिंग किट 12 करोड़ 25 लाख की खरीद कर रेयर मेटाबॉलिक्स को 21 करोड़ में बेच दी। फिर रेयर मेटाबॉलिक्स ने वही किट 30 करोड़ में आईसीएमआर को बेच दी। 12 करोड़ का माल 30 करोड़ का हो गया, वो भी एक दिन में। मोहम्मद अनस ने भी लिखा है, आजम कैंपस मस्जिद पुणे, लॉकडाउन की वजह से मस्जिद में नमाज बंद है। मस्जिद के जिम्मेदारों ने स्थानीय प्रशासन की मदद एवं कोविड नाइन्टीन से जंग के लिए मस्जिद को क्वारंटीन सेंटर बना दिया है। चम्मचों बेलचों का काम है आरोप लगाना, मुसलमानों का काम है मुल्क की खिदमत करना। हैशटैग तबलीगी हीरोज़। नदीम खान ने भी लिखा है, पासपोर्ट वालों की गलती राशन कार्ड वाले भुगत रहे हैं। लॉकडाउन अगर आगे बढ़ा, जिसका पूरा चांस है, तो शायद मुश्किल ही है कि कोई टिक पाए। मध्य वर्ग तो नेटफ्लिक्स और अमेज़ॉन से टाइम पास कर लेगा, लेकिन वो तमाम लोग जो एक एक दिन का इंतज़ार कर रहे हैं, आगे क्या करेंगे। दिल्ली सरकार ने खुद माना था कि दिल्ली में बहत्तर लाख रोज़ कमाने वाले खाने वाले लोग हैं और कितनों को राशन दे रहे हैं, ये किसी से छुपा नहीं है। स्वयंसेवी संस्थाओं की भी अपनी सीमा है, कितने बीमारी से मरेंगे, कितने बीमारी के नाम से मरेंगे और कितने भूख से, पता नहीं। अल्लाह रहम करे। सौरभ यादव ने भी लिखा है, लखीमपुर खीरी में विजय रस्तोगी के लिए रोज़ा तोड़कर अलीशा ने अपना खून दिया। धर्म के नाम पर नफरत कितनी जल्दी वायरल होती है। काश आपसी भाईचारों की ये तस्वीर भी वायरल हो जाए और पूरे समाज में वायरल हो जाए मोहब्बत।
मोहम्मद खालिद हुसैन ने आगे लिखा है फेसबुक पर, निज़ामुद्दीन मरकज़ और तबलीगी Jamaat को लेकर भारतीय मीडिया और पुलिस प्रशासन का जो रवैया रहा है वो बहुत शर्मनाक रहा, जिसे मीडिया ने देश भर में नफरत फैलाने के लिए इस्तेमाल किया। आज वही तबलीगी Jamaat के हमारे भाई कोरोना के इस लड़ाई में देश का साथ खड़े हुए हैं। फिर से मोहम्मद खालिद हुसैन ने लिखा है, एचसीएल जैसी बड़ी कंपनियों में काम करने वाले लोग भी इस्लामोफोबिक हैं। एचसीएल से जवाब मांगी कि ऐसे लोगों को नौकरी पर क्यों रखा है। कमेंट बॉक्स में ट्विटर का लिंक है, उसे रिट्वीट करके अपना योगदान कीजिए। कृष्णकांत लिखते हैं, वो एक दूसरे को नहीं जानते थे, वो मनुष्य होने को जानते थे। मोहम्मद अली ने सुन रखा था कि रामचंद्र एक अच्छे इंसान हैं और हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहते हैं। वो अपने जीवन में कोई गहरे दोस्त तो नहीं थे, लेकिन अंत समय रामचंद्रन को अली का कंधा नसीब हो गया। मामला चेन्नई का है। लॉकडाउन के समय अचानक अठहत्तर वर्षीय रामचंद्रन की मौत हो गई। परिवार, रिश्तेदार सब लॉकडाउन के चलते जहां तहां बंद है। रामचंद्रन के परिवार को मदद चाहिए थी। अंतिम संस्कार ऐसा कर्म है जो समूह में ही हो सकता है, कम से कम चार छः लोग तो चाहिए ही होते। ऐसे में रामचंद्रन के पड़ोसी अहमद जाकिर हुसैन, सद्दाम हुसैन, मोहम्मद अली और निज़ामुद्दीन ने दुख के पड़े परिवार के साथ मिलकर रामचंद्रन को कंधा दिया और उनका अंतिम संस्कार कराया। संयोग से वो मुस्लिम है, लेकिन आदमी मरने के बाद जाति धर्म की पहचान नहीं कर पाता। मुसीबत में जिंदा मनुष्य भी इसका ख्याल नहीं रखता। किसी बच्चे को नफ़रत का इल्म नहीं होता। नफ़रत इंसान की चेतना का खेल है। सबसे इंटेलिजेंट लोग जिन्हें देश चलाने का ज़िम्मा दिया गया है, जो इस देश का भाग्य बदल सकते हैं, वो नफ़रत फैलाने में व्यस्त हैं। रामचंद्रन के भाई इस बात से खुश हैं कि उनके पड़ोसी मुसलमान हैं, वो खुद से आगे आए और उनकी मदद की। उनका कहना है कि हम जिस तरह के समय में रह रहे हैं, ये दिखाता है कि मानवता और दया ही वो चीज़ है जो अंत में मायने रखती है। हम एक दूसरे की मदद करते रहेंगे और हमारे बीच जाति धर्म कभी नहीं आएगा। मोहम्मद अली का कहना है कि रामचंद्र बहुत अच्छे आदमी थे, हमें खुशी है कि हम उनके अंत समय में उनके परिवार की थोड़ी सी मदद कर पाएँ। पूरे भारत में ये परंपरा है कि पड़ोसी से दुश्मनी है, फिर भी लोग मुसीबत में साथ देते हैं। पड़ोसी से बोलचाल खान पान नहीं है, फिर भी उसके घर किसी का देहांत हो जाए तो चुपचाप अंतिम संस्कार में हो आते हैं। मुसीबत में लोग एक दूसरे का साथ दें, ये समाज का अघोषित नियम है। धर्म के आधार पर बहिष्कार या नफरत भारत की परंपरा में नहीं है। ये राजनीतिक प्रोजेक्ट है जो हमारे खिलाफ है, इसको नकार दीजिए। इस घटना के बारे में द हिंदू ने छापा है। हुमा नकवी ने भी लिखा है, कोरोना मरीजों को तो हमारे डॉक्टर और मैं बचा लूँगा, लेकिन नफरत फैलाने वालों को मुझसे कौन बचाएगा। uddhav thackeray.
मोहम्मद अनस ने लिखा है, पिछले छः घंटे से भारत में ट्विटर पर जिस हैशटैग ने कब्जा कर रखा है वो है हैशटैग तबलीगी हीरोज़। अब तक एक लाख बीस हज़ार ट्वीट हो चुके हैं, पहले नंबर पर बना हुआ है। वजह है कोरोना संदिग्ध तबलीगी पैच। वजह है कोरोना संदिग्ध तबलीगी जो पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं। गुजरात, हरियाणा, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में प्लाज्मा दान देने के लिए आगे आए हैं। जैसे रक्तदान होता है वैसे ही प्लाज्मा दान होता है। अगस्त 1943 में पहली बार प्लाज्मा थेरेपी प्रयोग में आई थी। प्लाज्मा होता क्या है? असल में हमारा ब्लड दो हिस्सों में होता है। इसमें 45 प्रतिशत हिस्सा लाल रक्त कोशिकाओं एवं 55 प्रतिशत हल्का पीला रंग का होता है, जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं। इस प्लाज्मा में प्रोटीन, हार्मोन, प्लेट्स, एंटीबॉडीज़ होती है। इनका इस्तेमाल कई बीमारियों में होता है। प्लाज्मा जैसे खून निकालते हैं ठीक वैसे ही निकाला जाता है। इसमें अंतर बस इतना होता है कि डोनर के ब्लड से प्लाज्मा अलग करके बाकी का ब्लड उसमें वापस डाल दिया जाता है। प्लाज्मा का ये उपयोग इससे पहले सार्स नामक बीमारी में किया गया था। अब कोविड नाइन्टीन से जूझ रहे गंभीर रोगियों के लिए ये जीवनदायक साबित हो रहा है। तो कहने वालों का मतलब बस इतना है कि जिन तबलीगियों को मीडिया वालों ने विलन बनाकर दिखाया, वही तबलीगी अब लोगों की जान बचाएंगे। उनका प्लाज्मा कोरोना से पीड़ित रोगियों के जिस्म में चढ़ाया जाएगा, हिंदू मुसलमान के शरीर में नहीं। नफरत के सौदागरों, तुम सबके मुंह पर एक तमाचा जड़ना शुरू हो गया है। कोरोना के साथ ही साथ तुमसे भी निपट रहे हैं और निपटेंगे। केतन मिश्रा लिखते हैं, जी न्यूज़ का एक और लीचड़ काम। नोट में नैनो जीपीएस चिप लगी है, थाने में फ़ोन लग जाएगा और वहीं से सर्जिकल स्ट्राइक हो जाएगी। ये व्हाट्सएप की छिछली बात किसी के इनबॉक्स से निकलकर जी न्यूज़ के महाराष्ट्र भक्त शो प्रांत समरणीय श्री श्री सुधीर चौधरी के शो में जा पहुंची। जनता लाहा लाहौर थी, मगर फिर भी लोगों के हाथ में 2000 की नोट आने शुरू हुए। अब बात 2020 की नोटबंदी से मामला घरबंदी पर जा पहुंचा, लेकिन इतने बड़े बदलाव में दो शय वैसे ही वैसे बने हैं, सोशल मीडिया पर घूम रहे मैसेज और जी न्यूज़ की क्रेडिबिलिटी। कोरोना वायरस के इर्द गिर्द Jamaat शब्द का इस्तेमाल करते हुए कितनी ही वेबसाइट, न्यूज़ चैनल और ट्विटर अकाउंट चमक निकले। कॉमेडी सर्कल की रंगोली चंदेल बन चुकी नितिन गुप्ता जैसे फूंक चुके कॉमेडियन के अंदर भी एक बार से दांत चियारने की हुक उठी। इसी दौरान जी न्यूज़ ने अपनी वेबसाइट पर एक खबर छापी, बेहतरीन खबर, चौंकाने वाली खबर। इस बार कटघरे में जमाती नहीं बल्कि जमाती मानसिकता थी। बताया गया कि जमाती मानसिकता के लोगों ने दुनिया के किसी कोने में लोगों की लोगों को टट्टी खिला। खबर में शरीर की गंदगी जैसे वाक्यांश का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन सारा दोष जमाती मानसिकता पर डाला गया। खबर पढ़ी गई तो मालूम चला कि मामला यूके का है, जहां मोहम्मद अब्दुल वासित और अजमत भट्टी नाम के दो लोग अपने रेस्टोरेंट चलाते थे और उनके कबाब में टट्टी पाई गई। खबर में ये भी बताया गया कि उनकी दुकान में जो मुस्लिम ग्राहक आते हैं उन्हें तो सही कबाब खिलाया जाता था, लेकिन मुसलमानों के अलावा जो भी आता था उसे टट्टी मिला हुआ कबाब खिलाया जाता था। खबर को फेसबुक पर शेयर करते हुए जी न्यूज़ ने लिखा, गैर धर्म के लोगों के साथ करते थे नीच हरकत। ये खबर असल में कुछ दिन से व्हाट्सएप फेसबुक पर खूब चल रही थी। हर उस घटिया मैसेज की तरह जिसमें मुसलमानों के लिए नफ़रत सींचने की भरपूर क्षमता होती है। इस खबर की पुष्टि के लिए एक लिंक भी था। जी न्यूज़ ये देखना भूल गया कि आर्टिकल लिखे जाने की तारीख क्या थी। ये खबर पाँच साल पहले यानी 2015 की थी। नॉटिंघम में एक रेस्टोरेंट की चेकिंग हुई क्योंकि वहाँ का खाना खाने वाले कस्टमर्स बीमार पड़ रहे थे। फूड सैंपल लिए गए तो मामला पता चला कि खाने में इकोलिक नाम के बैक्टीरिया की मौजूदगी थी। ये बैक्टीरिया सिर्फ मानव मल से ही फैल सकता है और ज़रूरी नहीं कि उसके लिए टट्टी खानी पड़े, हाथों को गंदा रहना हो, हाथों की गंदगी से भी ये फैलता है। अदालत ने जब अपना फैसला सुनाया तो ये वजह दी। मगर ये सभी बातें जी न्यूज़ ने बड़े करीने से किनारे रख दी और ख़बर छापी कि जमाती मानसिकता के लोगों ने मुस्लिमों को तो अच्छा खाना खिलाया, लेकिन अपने धर्म से बाहर के लोगों को खाने में टट्टी मिलाकर खिलाई। बूम लाइव ने जी न्यूज़ के इस बारे में बात करने की कोशिश की, लेकिन वहाँ से उन्हें कोई जवाब नहीं मिला। हाँ, जी न्यूज़ ने अपने आर्टिकल में बदलाव कर दिए थे, मगर तब तक इस खबर को दस हज़ार से ज़्यादा बार शेयर किया जा चुका था। दुनिया भर में छप रही खबरों को आगे बढ़ाने का काम करने वाली M S N dot com ने भी जी न्यूज़ को इस खबर को आगे बढ़ा दिया था। जी के अपडेट की वो सुध लेंगे या नहीं, कहा नहीं जा सकता। नॉटिंघम में खैबर पास नाम का रेस्टोरेंट अभी भी चल रहा है। 2015 में इसके दो मालिकों को चार चार महीने जेल की सज़ा हुई। उन्हें एक साल के लिए सस्पेंड किया गया। उन्होंने हर विक्टिम को 200 यूरो का मुआवजा दिया। साथ ही उन्हें पच्चीस हज़ार सात सौ बावन दशमलव छत्तीस यूरो यूरो भी भरने पड़े थे। आगे डॉक्टर नीरजा ने लिखा है, कुछ लोग कह रहे थे कि भला ये कैसी देशभक्ति है कि सरकार कर्मचारी अपना डीए भी सेक्रीफाइस नहीं कर सकते। मेरे विचार से सरकारी कर्मचारी आज कोरोना का फ्रंट वार लड़ रहा है, वो अपने डीए ईटीसी की कटौती से परेशान नहीं है। उसका आपत्ति इस बात से है कि उसका तो डीए भी जाएगा, मगर क्या उसे ये बताया जाएगा कि ये सारा धन खर्च कहाँ कहाँ हुआ, यानी उसका ऑडिट होगा? क्या ये वादा किया जाएगा कि अब विशालायक मूर्तियों पर खर्च नहीं होगा?
और वीआईपी अमले की विदेश यात्राओं में वो अन्य फिजूल खर्चों में कटौती होगी? कि ये धन कारपोरेट लॉबियों में तो नहीं बांट दिया जाएगा? बजाय इसके कि सबसे पहले इन कारपोरेट्स की जुड़ी आमदनियों को इस काम में लाया जाए, इनके बैंक बैलेंस व एसेट खंगाली जाए। जब तक ऐसा नहीं है तब तक आपत्ति है। किसी की तो रोटी का नमक तक भी चला जाए और किसी की तिजोरियों को हाथ तक ना लगाया जाए, ये कैसे हो सकता है?